है वेल्कम बैक तो आर यूटूब चैनल कोड़ एक संकीत अन स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस हाइपरनेट फ्रेमवर्क के अमेजिंग से कोर्स में तो चलिए आगे पढ़ते हैं और लास्ट इमने यह आपको बता है कि किस तरीके से प्रॉक्षी डिजाइन पैटरन काम कर रहा होता है और यह आगे हम लोग देख रहे होंगे जब हम लोग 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 पढ़ रहे होंगे वहां पर बहुत इसका यू हो गया राइट तो वह हम लोग अभी सीखने वाले हैं ठीक है फाइन तो यहां चली हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि हम लोग आज क्या सीखेंगे तो मैं यहां पर खोल लेता हूं एकलिप्स भी ताकि हमारा साथ में काम करता रहे खुलता रहे तब तक तो टिखिए हमारे पास है लोड Trump बिसीकली हमें अभजेक्ट को लोड करना है लाडset the object, loading an object, loading an object, loading the data, जो आपने record, अच्छा, object से मेरा मतलब क्या है भाई, देखिये, एक entity का object मतलब एक record, represent कर रहा है, entity किसको represent कर रहा है, record को, कैसे record को, database में जो table है, उसके अंदर record है, उस record को, तो loading an object का मतलब क्या हुआ, loading an object or loading a record, record को load करना, load करना मतलब ले आना, get करना, okay, loading or getting, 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 fetch, I want to select the record, ना, तो loading बोलिए, या selecting a record, okay, record from, selecting a record from the database table in hibernate, तो select कैसे करेंगे, कैसे आप उसको ले आएंगे, selecting कैसे get करेंगे, selecting बोलिए, getting बोलिए, बहुत सारी चीज़े आप यहां पर बोल सकते है, selecting मैं आप और लगा कर देता हूँ, getting a record from the database table in hibernate, hibernate में किस तरीके से आपको load करना है, कैसे आपको लाना है record को, क्योंकि माल लिजे हमारे database में record save हो गया, save होने से नहीं नहीं होगा, हमको कभी जरुवत पड़ा, तो हमें उसके use करनी है, right, use करने का मतलब कि मुझे उस object को अपने entity में वापस चाहिए, जो record है, जो save है हमारा, उसको मुझे वापस से use करना है, तो उसके लिए आपको load करना पड़ेगा, समझना चाहिए, आपको की select query होती है, जो चलती है, right, तो that is, hmm, fine यार, तो हमें वो करना है, तो वो हम hibernate से कैसे करेंगे, उसके लिए मैंने आपको बताए, proxy dnpatter, क्योंकि उसका use है, आगे हम लोग देखेंगे, समझेंगे, जरूर समझेंगे, अभी फिलाल समझते हैं, कि loading an object का क्या मतलब होता है, तो selecting record, यहाँ पर अगर मैं लिखो कि loading an object का मतलब क्या हुआ, कि selecting record, okay, record from the database table and storing it into the entity class object, okay, अरे यार, load करना, अच्छा, अब एक बात बताए, मुझे entity class किसको represent कर रहा है, एक record को, एक entity class का object, एक record को represent करता है न, मेरे भाई, यह जो हम entity class बनाते हैं, ऐसे करके माल लिजे कि object of the entity class है, ठीक है, यह है हमारा entity class, one object, an object, object of, okay, तो यह entity class का माल लेते हैं कि एक object है, तो यह entity class का जो object है, जो आपके database में table में record है, ठीक है, जो आपके database के table में record है, ठीक है, यहाँ पर हम लेते हैं, PID, यहाँ पर PName, और यहाँ पर PQuantity, P Amount, product amount, यह price, यह मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ, ऐसा हमने, बस समझाने के लिए आपको लिख रहा हूँ, मैं, ठीक है, चलो, समझो ध्यान से मेरी बात को भाई, आरे भाई, one, one entity, एक entity, let's say, one, ओके product का name है, pain, product की quantity है, one, product का amount है, hundred rupees, होगा कोई महेंगा pain मान लेते हैं, ठीक है, चली है, great, तो, ध्यान से समझना, यहाँ पर, यह जो object, यह जो entity हुई अभी हमारी, हमारे पास जो entity available है, एक entity मान लेते हैं, कि, यह जो entity है न, यह object जो आपको दिख रहा है, है, यह हमारा object है, तो, यह जो an object of entity class, चीक है, तो, यह किसका entity है, let's say product entity, okay, product entity, आरे मेरे भाई, product जब entity है, यह, okay, product entity, क्या है यह, product entity, तो, जब product entity, क्या represent कर रहा है, एक record को, एक object उसका, product entity, तो, इस product entity के पास, अरे भाई, यह object है, तो, इसके पास कुछ प्रॉपर्टी होगा, कि नहीं होगा, yes, होगा, तो, हमने कहा, int, p id, है न, p id, product id हुआ, अच्छा, और क्या हो सकता है, इसके पास, और हो सकता है, string, p name, अरे, object है, तो, int, या, float, float, p amount, product का amount क्या है, मेरे भाई, हो सकता है कि नहीं, एक entity, किसको represent करता है, अल्रेडी हमने आपको पढ़ा रखा है, entity बगेरा, एक entity किसको represent करता है, तो, one entity is representing one record, yes or no, अगर मैं यहाँ पर लिखूँ, an entity class is representing, representing the, database table, ठीक है, and, and, और क्या होता है भाई, कि an, one object, one object of entity class, is representing, representing one record, in the database table, database table, मेरे भाई, entity, हो सकता है न, yes, definitely, ऐसा हो सकता है, तो वही चीज़ दो लिखा हुआ है, मेरे boss, वही चीज़ दो लिखा हुआ है, ठीक है, जैसे for example, यहाँ पर, जो int, pid था, यहाँ समझते हैं, यह जो pid है, वो one है, ठीक है, यह pid जो है, वो, कैसा है, one है, यह pid, one है, टाइप हो जाँ भाई, यह p name जो था, pain था, ओके, यह int quantity जो था, वो one था, और यह float जो था, वो hundred था, ऐसा हो सकता है, समझते हैं, कि इसी object का जो property है, उसका value यह सब है, one, pain, अब यह किसको represent कर रहा है, डेटाबेस में जो हमारा table present है, क्या उसको represent कर रहा है, यही वाला तो चीज हमारे database में table को represent कर रहा है, come on guys, it's easy to understand boss, हना समझना असान है, ज़्याद को स्टफ है नहीं, yes or no, fine, तो यह जो, यह किसको represent कर रहा है, यह entity इस database table को represent कर रहा है, definitely इस table को represent कर रहा है, हना मैं लिग लेता हूँ, product, table, db, table, ठीक है, product, तो एक object, एक record को represent कर रहा है, उसका अपना अलग अलग property है, that's it, तो इस object को आप कैसे देते हैं, क्या आप directly देते हैं, no, no, कैसे देते हैं, आपका object होता है, ठीक है, इस object को आप देते हैं, hibernate को, okay, इस object को आप कहां देते हैं, आप hibernate framework को देते हैं, hibernate framework और hibernate framework internally जो भी use करें, jdbc वगेरा यूज करता है, ठीक है, अब वो jdbc यूज किया, और internally यह hibernate framework आप से data निकाला, ठीक है, आपके object से data निकाला, और यह कहां save करवा देगा, यह कहां persist करवा देगा, तो database में, come on guys, db, है ना, database में यह जाकर कि आपका save करवा दिया, तो क्या यहां पर समझने में कोई दिक्कत है, क्या यहां पर समझने में कोई दिक्कत है, I don't think so, आपको दिक्कत होनी चाहिए, यहां पर समझने में, ठीक है, यह dbc में save करवा दिया, अब मान लीजे, database में तो save करवा दिया ठीक है यह क्या है object obj object लेकिन अगर आपको वापस record से यह आपका database record है ठीक है यह आपका database stable है अब इस database table से आपको चाहिए record db आपका कोई record present है ठीक है तो वो record जो present होगा वो कैसे देगा database database से यह hibernate आपको अगर कोई record चाहिए कि हाँ भाई मुझे उस product के बारे में चाहिए product 1, product 1 का detail निकालो जिसका product ID 1 है उसका detail निकालो ठीक है तो detail निकाला तो database से क्या निकला यह कहां जाएगा यह hibernate के पास जाएगा तो hibernate के पास कैसे जाएगा बाई hibernate framework तो object के साथ काम करता है है ना hibernate framework तो object के साथ काम करता तो यह object होगा यह object में ही जाकर कि & store हो जागा फिर से बापस से क्या समझाए आसन तो है समझना वह ही उसका opposite होगे यहाँ से यहाँ से उठाएगा यहाँ से लाएगा और इसको एक object बना करके दे देगा ठीक है object यह हुआ entity class simple obj this is entity class अब यह entity class का एक object हो गया हमारा समझना असान तो है boss क्या है तक इसमें दिक्कत है है ना तो basically अभी हमारा data जब इसके पास नहीं था जब इस database table में data नहीं था तो हम यूज कर रहे थे save method या persist method data को save करवाने के लिए अब हमारा data already यहां मौझूद है इस database table में तो अब यहां से data हमें चाहिए हमें इस table से चाहिए इस entity class के object में data तो हम कैसे करेंगे भाई कैसे लाएंगे data को है ना यह बात है तो इसको लाने के लिए क्या आपको load करना पड़ेगा object को yes आपको load करना पड़ता है उस record को लाना पड़ता है object को select करना पड़ता है get करना पड़ता है आपको लाना पड़ता है बिल्कुल लाना पड़ता है तो भी बोला जा रहा है selecting record from the database table कि database के table से एक record को select करना माल लीज़े इस record को हमने select किया मैं चाहता हूँ कि यह आ जाए तो यहां से मैंने select करके यह PID1 को मैंने select किया और मैं चाहता हूँ PID1 इस object में आ जाए तो object में आ गया तो मेरा काम हो गया मैं उस object का आगे परयोग कर सकता हूँ yes तो वहां से आ जाए हमारे object तक तो this is the meaning of loading और getting record और selecting the record from database table in hibernate yes or no I think अब आप इसको समझ गया होंगे तो load अब इसके लिए यह जो load करना या get करना है hibernate ने हमें 2 methods दिये हैं amazing methods हैं तो हमें आरे पास hibernate में 2 methods amazing हैं okay for this for this we can use okay हम लोग क्या use कर सकते हैं देखिए हमारे पास 2 method session का get method यहाँ पर यह 2 parameter लेता है ठीक है 2 parameter और session.load method है यह भी 2 parameter लेता है यह भी कितना parameter ले रहा है भाई 2 parameter यह इसको भी 2 parameter वो क्या देगा नहीं देना है क्या देना कैसे देना हो सब हम लोग अभी देख रहे होंगे ठीक है ओके ऊके तो हमारे पास सेसन डॉट गेट और सेस ox ये दो मेटर्स हमारे पास आ जाते है यहाँ आते है थोड़ा यहाँ tuo समझते हैं ठीक है तो जो पहला है हमारा session.load वो देखेंगे आज ठीक है session.get sorry not load देखेंगे get देखेंगे पहले भाई ठीक है get एक ये दो parameter लेता है ठीक है दो parameter लेता है अब देखिए जो get method है ठीक है the eager loading of the object अब ये eager load कैसे करता है इगर इगर लोडिंग का मतलब क्या होता है उत्सुक हो बाई eagerly load कर दो चाहे आप उस object का अपने code में परयोग में यूज करो या ना करो अपने project में लेकिन वो इसको load कर देगा database से पहली बात कि eager loading अरे मान लेकर आपको लैपटोप चाहिए आप जीद करने लगे अपने युज कर हो यह सब बीना देखे आपके मम्मी पापा ने आपको लैप्टोप ले दिया ठीक है माल लिजे कि मुझे ना सौपिंग पर जाना है मैं सौपिंग करने गया किसी बड़े मॉल में और मैं कपड़े खरीद लिया मैं उसको पहनूँगा कभी या नहीं पहनूँगा मुझे नहीं पता but just I am eager to buy that thing समझ में आ रहा है I am eager to buy that thing मैं बहुत ज़्यादा eagerly मैं उसका wait कर रहा हूँ मुझे चाहिए मुझे लेना है fine वो कपड़े ही चाहिए ही चाहिए मुझे I am just eager क्या समझ रहा हूँ मैं बस इक्चो को मैं मुझे उसको लेना ही है मुझे खरीदना ही है वो चीज मैं use करो या ना करो भाण में जाए वो चीज है ठीक है but मुझे पहले तो चाहिए या पहले मुझे आइफोन चाहिए मेरा आइफोन का use हो या ना हो मुझे iPhone चाहिए भाई, ने भाई, मुझे तो iPhone चाहिए, मुझे MacBook चाहिए, चाहिए मैं यूज करू उसका अच्छे से MacBook का Output निकाल लो से या ना निकाल लो लेकिन मुझे MacBook चाहिए, इसका मतलब क्या I am eager to buy the MacBook, मैं चुको बहुत ज्यादा ऐसे उसको लेने के लिए, उसको खरिदने के लिए, तो it performs the eager loading of the object, अगर आप उस object का अच्छे एक बात बताएं मुझे, माल लीजे, आप code कर रहा है, आपको उस object की जरूरत नहीं पड़ी है, तब तक आप उसको load नहीं करेंगे, हमने का कि हमने लोड कर रहा है, तो इसका मतलब कि एक query चलेगा data, अरे यार, कुछ भी काम होता है database पर, तो क्या query चलता है, एक query चलेगा, यसा or no, query चलेगा ना, SQL query चलेगा, कुछ भी आप manipulate करना चाहें, कुछ आप update, read, delete, या create करना चाहें, तो insert करना चाहें, तो जरूर चलता है, अब मेरे भाई, जब उस पर SQL query चलता है, तो database के resources यूज होते हैं, database यूज होता है, तो performance तो थोड़ा सा slow होगा, अग मेरे को जरूरत ही नहीं, मुझे जरूरत ही नहीं, कि मैं वहाँ से data लेकर रहा हो, मैं उसका क्या करूंगा, अगर मुझे जरूरत नहीं है, तब, तो उस case में उसका तो कोई use नहीं है, तो ये session.getamated क्या करता, it performs the eager loading of the object, कहता है भाई, तुम use करो programmer, तुम इसको code में use करो ये मत use करो, मुझे उससे मतलब ही नहीं है, तुम अगर मेरे को run करवाये हो, session.getamated अगर तुमने मुझे run करवाया है, तो मैं बस object को load कर दूँगा, मैं object को load कर दूँगा database table से, मैं उस record को ले आओंगा, तुम उसका use करो ये मत करो, तुम्हारे उपर है, मैं नहीं जानता करेंगे, अभी दो चीजे देखेंगे कैसे, ठीक है, मैं उस record को ले आओंगा, जो record चाहिए, वो यहाँ पर हम pass करते है, actually, ठीक है, यहाँ पर हम pass कर रहे होंगे, fine, तो eagerly loading का मतलब समझ में आ रहा, eager loading, eager loading करेगा, okay, मैं लिख देता हूँ, whether you use the object or not, okay, just wait यार, यहाँ, let me make the color, है न, यहाँ, अगर मैं जाओ, whether you use the object or not, get method will load the object, okay, object, this is eager loading, समझ में आया, eager loading क्या हो रहा है, कि क्या मतलब है, यह मैंने लिख दिया, मैं बता दे रहा हूँ आपको, ठीक है, eager loading का मतलब, I think, अब आपको समझ में आ रहा होगा, I think so, कि whether you use that object or not, but get method will load the object, this is eager loading का यहाँ मतलब, fine, दूसरा हमारे पास है, session.load method बस, session में ही होता है, ठीक है, session.load method, अब यह जो session.load method है, इसा क्या काम है, it performs, it performs, it performs, both, it performs both, lazy, it can perform, it can perform, it can perform, both eager or, both eager or, lazy loading, of the object, ठीक है, eager or lazy loading of the object, समझना बहुस मेरा, ध्यान से मेरी बात को, it can perform at once, एक बार में या तो eager loading करवाएगा, या तो lazy loading करवाएगा, अब यह समझे, देखिए, lazy loading का मतलब हो गया, lazy loading का मतलब हो गया, कि भाई, जब जरुवत पड़ा, तो आपने उसको load करवा दिया, जब जरुवत नहीं पड़ा, तो आपने उसको load नहीं करवाया, ठीक है, तो यहाँ जो होता है, समझे यह ठीक है, eager का मतलब तो समझाई दिया, मैंने आपको lazy loading का मतलब होता है, और मैं डीटेल में बताऊंगा, वैसे तो, यहाँ लिख दे रहा हूँ, when you are using the object, when you are using the object, it will load, but understand, यह किसका मतलब होता है, okay, when you want, when you are using the object, it will load, okay, यह किसका मतलब होता है, यह lazy loading का मतलब, लेकिन, it can perform both, यह दूनों कर सकता है, भाई, यह क्या करता है, eager loading भी करवा सकता है, और lazy loading भी करवा सकता है, यह इसके जैसा भी हैब भी कर सकता है, और अपना जो इसका main feature है, lazy loading भी कर सकता है, by default इसमें lazy, जो lazy loading हो true रहता है, मतलब set रहता, on रहता है, ठेक है, तो default, default कैसा रहता है, default, default in lazy loading, default in, default, कैसा होता है default, lazy loading, we can change, we can change the loading type, we can change the loading type, हम लोग इस loading type को change भी कर सकते हैं, कि हमें कैसा चाहिए, अपने जरुवत के अनुसार, project में अपने जरुवत के अनुसार, हम लोग इसको change भी कर सकते हैं, that's not a problem, fine, तो, समझ गया है, lazy loading का मतलब कि जब जरुवत पड़े, तब ही इसको पहले, मतलब ऐसा नहीं कि वो बस करके रखेगा ही रखेगा, आपका जब जरुवत पड़ेगा, तब आप इसको करवा सकते हैं, थोड़ा flexibility आपको देता है, ठीक है, तो, इसका detail में बात करेंगे, बाद में, अभी पहला हम ये बात करते हैं, सबसे पहले ये समझ लेते हैं, इसका practical देखेंगे, फिर इ यहां से हम लोग खोलते हैं, किसी session API में, देखिए, यह interface session है, है ना, session है, session के अंदर ही होता है, session के अंदर ही होता है, मेरे भाई, और session के अंदर मैं चाहूं, तो get सर्च कर लेता हूं, get, चलो देखो, यह रहा get हमारा, यह हमारा get class, यहां पर क्या लिखा हूँ है, देखो, object, get, class, class type, अना, class type, class मतलब क्या है, यहां पर, यह persistence class, id, serializable type, serializable type, object, get, return the persistence instance of the given entity class with the given identifier or null if there is no such persistence instance, if the instance is already associated with the session, return that instance, समझ रहो, देखो, यहां पर get, यह क्या return करेगा, object type का object, ठीक है, यह return कर रहा होगा, get, अगर आप इसका API देखे, जावा, जाते हैं, यहां पर अपने documentation में, यह जो हमारा hibernate है, यहां पर हमारा install किया हूँ है, और documentation में, then javadocs, यहां पर देखो index.html है, ठीक है, यह आपको java का documentation दिखा देगा, javadocs hibernate का, यहां पर अगर मैं सर्च करता हूँ, session, कहीं पर मुझे मिलेगा, session देखो, यह रहा, अब session हम मिला, इस session में सर्च करते हैं, get method, कहीं पर तो होगा get, get भाई, हाँ, यह रहा get, यह देखिए get, कैसा है, मैं आपको खोल करके यहां से दिखा हूँ, अच्छे से get, ठीक है, देखे, पहले इसका signature समझते हैं, कैसा signature है, यह, t, ओ, अच्छा, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, सिर्फ, get, entity, type, serializable, id, this get, और, here, okay, copy it, and, serializable, id, यह, इसका क्या signature है, method signature, method signature, method signature समझ रहे न, क्या होता है, method signature, method signature, मतलब जो इसका पूरा real method है, वो दिखता कैसा है, उसका क्या public है, नहीं है, कैसा है, static है, non-static है, जो, सब कुछ मतलब इला कर, कि जो भी आप इसको बोल सकते हो, कि यह method signature है, method signature, method signature, method signature, ठीक है, तो यह किसका signature है, method signature, session, अच्छा मैं लिखी देता हूँ, session.get, यह get method का signature है, fine, session.get method signature, अब यह method signature आप देखो, यहाँ पर अगर आप देखोगे, तो T, है ना, यह T जो आपको दिख रहा है, एक second में इसको मिटा आता हूँ, यह जो आपको T दिख रहा है, T का मतलब यहाँ पर होगया, generic class में, ठीक है, generic class में अगर आप यूज करते हैं, coach भी, यहाँ पर generic type में बोल रहा हूँ, type, type of the class, ठीक है, तो यह type of the class है, यह उसी का return type है, class type T, T, T return कर रहा है, T, T return करने का मतलब यह वही class return करेगा, जिस class को आप यह entity pass करोगे, जिस class का entity होगा वो, क्योंकि आपके उपर depend करेगा ना, कि कौन सा entity है, हो सकता है, आप multiple entity, student entity होगा, हो सकता है कि आपके पास product entity हो, और है ना, बहुत सारा है, product entity हो, हो सकता है, आपके पास employee entity हो, हो सकता है, आपके पास order entity हो, है ना, तो ये अलग-अलग तरीके के entity हो सकते हैं आपके database के लिए अलग-अलग तरीके के entity आपके program में हो सकते हैं आपके project में हो सकते हैं तो ये T का मतलब वही हो गया type of the class है na कौन से class का entity आपको चाहिए कौन से class का object चाहिए तो माल लिजे मैं मैं अगर product ढूंड रहा हूँ तो definitely मैं a student का entity नहीं चाहूँगा मैं product का entity ही चाहूँगा मैं product का entity object ही चाहूँगा यह मैं यह चाहूँगा कि हाँ मैं a student ढूंड रहा हूँ और मुझे product का details मिले नहीं मैं अगर student entity डूंटाओ एक roll number 1 मुझे data चाहिए हमने card roll number 1 जाके देखो या मैंने कहा product ID 1 तो जब product ID 1 है वो तो product table में है तो मतलब product entity जो हमने बनाया उसका object में जाना चाहिए सब चीज़ तो जो entity आप यहाँ पर डालोगे वही entity आपको return करेगा इसलिए इसका return type b वही है ठीक है इसलिए इसका return type b वही है और यह क्या करेगा serialized ID कौन सा serializable ID ID मतलब वो जो primary की डालोगे ना यह जो primary की जो आपका ID होता है वो ID आप डालो serializable के format में serializable के format में कहने का मतलब आप डालोगे आप primitive डालोगे तो वो convert हो जागा क्यों क्योंकि serializable एक ऐसा common interface है जो हर wrapper class यूज करता है wrapper class मतलब जो integer capital intger वाला ठीक है उसके बाद float capital F L O A T है ना double capital D O B D O U B E L E तो this T means the type of class class when when we need the entity object okay when we need the entity object from the when we need entity object from get method हमें get method से क्या चाहिए entity object क्यों already उपर समझाया ना कि एक entity class किसको represent कर रहा है एक table को entity class का object किसको represent कर रहा है एक उसका जो object किसको represent कर रहा है तो वो represent कर रहा है कि record को right तो when we need the entity object from get when we need the entity object from get method से अगर हम को चाहिए entity का object then then we will we will pass the require entity class name entity class name in our running java application okay in our running java application and then then it will run the it will process it and returns the instance object of object of the same t means same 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 entity class object which we have passed in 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 passed in get method get method as parameter parameter this t means type of the class which type of class entity class it is serializable id this is serializable if you a int it will auto boxing use serializable convert here first this type of the class when object we want student entity we say session get product entity product entity it only needs the name it only needs name it only needs the only needs the name this session get method okay class one that class here has passed one this is ID one see यह लाइन यह वाली लाइन जो है यह आप से object नहीं मांग रहा है entity class का ध्यान से समझ यहां पर मैंने लिख रखा भी है हमने यहां पर लिख रखा भी है कि it is demanding then we will pass the require अच्छा pass में double s होगा भाई double s होगा कोई बात ने pass the require entity class name only class name class name okay here understand we will pass the entity class name सिर्फ नाम चाहिए उसको नाम नाम चाहिए entity class name object नहीं चाहिए ठीक ना object नहीं चाहिए यहां पर अगेन में लिख देता हूं okay session.get method get method does not need the object does not need object object of entity class to pass in its parameter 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 मेरे भाई object तो मुझे यह खुद देगा तो मैं इसको क्यों object दोंगा क्या समझ में आ रहा है हमने कहा कि भाई हमें तो session.get method से object लेना है मुझे session.get method से object लेना है है ना किस से तो मैं object मांग रहा हूं किस से entity मतलब इस get method से कहा रहा हूं कि हाँ जरह देखो तो कि इस id से कोई entity है कोई record है कोई entity है entity किसको represent कर रहा है record को एक object entity का कोई है हाँ है तो जो है नाम देने का सबसे अच्छा उपाई क्या है, सबसे अच्छा तरीका क्या है, अरे भाई, क्या मैंने आपको java.lang.class पढ़ाया था, यहाँ पर मैं लिख दू, it only needs, it only need, it only needs the name of the entity class as java.lang.class object, ठीक है, object, तो भाई, java.lang.class मैंने आपको पढ़ाया है ना, पिछली वीडियो में, yes, मैंने आपको बताया है, कि किस तरीके से यहाँ पर इसका हम लोग रख सकते हैं, तो सबसे अच्छा तरीका java.lang.class में object बनाने का क्या था, dot class, तो क्या मैं dot class ऐसे पास कर दूँ, यहाँ पर, dot class अगर मैंने यहाँ पर ऐसे पास कर दिया, तो क्या मेरा product.entity java.lang.class में हो गया, yes, product.entity, यह product.entity, किसको represent कर रहा है, product.entity.class, एक java.lang.class को, अब java.lang.class का object, अल्रेडी मैंने आपको बता रखा है, कि java.lang.class का object, सिर्फ नाम रखता है, किसी भी running java application में, किसी भी running, run, run कर रहा है आपका application, तो उस application में, अगर आपका कोई java.lang.class का object क्या रखता है, उस running application में, अगर कोई class का नाम रखना है, कोई interface का नाम रखना है, अरे तो मुझे नाम ही तो देना है इसको मेरे भाई तो मैं नाम कैसे दूँ मैं variable में थोड़ी नाम direct दे सकता हूँ नहीं तो running java application में आपको जब नाम देना हो किसी class का तो java.lang.class का object चाहिए होता है और java.lang.class का सबसे असान तरीका है java.lang.class का object बनाने का कि .class property यूज़ कर लिजे .class property यूज़ कर लिजे तो उसका .class property हमने यूज़ कर लिया तो इसका मतलब क्या हुआ कि product entity जो नाम है उस class का जो नाम है वो यहाँ पर पहुँच गया अब इसको नाम ही चाहिए होता है it only needs the name क्यों अरे नाम हम बताएंगे ना कि मुझे product entity का object चाहिए या मुझे employee entity का चाहिए मुझे object नहीं देना मैं क्यों object दूँ अरे ये मुझे object देगा ना यार समझरो समझरो तुम उस object में details है अरे यार मेरा birthday है तुम लोग मुझे object दोगे या मैं तुम लोग मुझे gift दोगे या मैं तुम लोग देगो यार मैं party दोगा मैं treat दोगा right मैं बताओंगा मैं बताओंगा कि मेरा birthday है मैं बताओंगा मेरा birthday है तुम लोग gift दोगे मेरे को right मैं बताओंगा कि मेरा birthday है तुम लोग मेरे को gift दोगे come on हाँ है अरे आपके table में आपके database में हो सकता है 10 तरह की चीजे हो 10 table बनाए अब एक table का मतलब एक entity class student का detail student entity class में product का detail product entity dot java class में employee का detail employee entity dot java में order का details order entity dot java में अरे मुझे जिसका जरुवत पड़ेगा वही बताऊंगा न क्या समझे रो अगर मुझे जरेड color का तो मैं red color का search निकालूँगा अपने wardrobe से अपने almira से मुझे अगर green पहिंना तो green निकालूँगा मेरे भाई तो मुझे पता है ना green हाँ तो वो जो नाम है यहाँ पर आपको देना पड़ेगा कि क्या क्या आप find करना चाहते हैं कौन सा entity type का आप find धूनना चाहते हैं get करना चाहते हैं तो वो नाम देना पड़ेगा और वो नाम आप variable में नहीं रख सकते हैं किसी भी application में java application में जब कोई भी अगर java का application है जो run कर रहा है तो java.lang.class class के object को बनाने के लिए सबसे असान तरीका है .class तो मैं यहाँ पर .class पास कर दूँगा मैंने यहाँ पर .class पास किया और यहाँ पर one पास कर दिया one क्यों पास किया यह जो id है वो यह id मैं पास कर दूँगा पी आइडी अब यह जो पी आइडी है उस आइडी से अगर कोई मिलता है तो यह find करके मुझे दे-देगा क्या समझेYeah यह मुझे easily convert करके दे देगा यहां यह लो समझे मैं आ रहा है, यह मुझे find करके easily देदेगा कि हाँ sir यह रहा आपका मिल गया और नहीं मिला तो null return कर देगा समझ में आ रहा है ना null return कर देगा अगर नहीं मिलेगा तो उसके data बेश्टेबल में वो record नहीं मिलता है तो तो असान तो है यार इतना इतना तम्रुक tension में क्यों हो क्या समझ में आ रहा है yes अगर समझ में आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है में आपको समझ में आना चाहिए यह समझ में आना चाहिए आपको ठीक ना तो यह वही class का मुझे entity return करके देगा और मैं उसको रख लूँगा ठीक है जब मैंने यहाँ पे इस तरीके से यह क्या return करके देगा same class का entity तो मैं एक हुआ ही product entity P product entity P equal to मैं इसमें store कर सकता हूँ अब definitely कर सकता हूँ तो मैंने इसमें store कर लिया क्या समझे मैंने इसमें store कर लिया तो अभी मुझे मेरा काम तो हो गया मेरा काम इतना ही तो था येस, मेरा काम इतना ही था हो गया मेरा मुझे मिल गया एक P अब इस P को अगर मैं print करूँ system.out. system.out. println println अगर मैं P को print करूँ तो क्या to a string method call हो जाएगा किसका, उस product entity का yes to a string call हो जाएगा राम से जो भी होगा वो हमें दिख जाएगा definitely दिख जाएगा जो भी data होगा उस to a string में जो भी print करवाया गया होगा to a string की मदद से सारा का सारा दिख जाएगा yes, बिल्कुल दिखेगा क्या समझे क्या समझ में आ रहा है अब बात है कि यहाँ पर हमें serializable pass करना था ये देखो हमें यहाँ पर serializable pass करना था है ये जो हमें pass करना यहाँ पर serializable pass करना तो भाई serializable id जो है क्या हम serializable यहाँ पर pass कर रहे हैं हम तो यहाँ पर direct दे रहे हैं yes or no यहाँ पर जो हम data pass कर रहे हैं see यहाँ पर हमने एक normal सा int दिया है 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 ना simple int simple int value हमने यहाँ पर simple inter value दिया है तो यह convert हो जा रहा है यार by the help of autoboxing की concept से यह कैसे convert हो रहा है autoboxing का concept होता है core Java का concept है यह मुझे हर बार बताना पड़ता है आपको मैं जान रहा हूँ आप लोगे आप सब कुछ बताता जाओंगा ठीक है अब यह autoboxing से convert हो जाएगा long में या int में integer में ठीक है it will automatically converted into wrapper class value from int to integer अब यह integer क्या होता है यह wrapper class है आप लोग देखो है ना यह convert हो जाएगा integer okay this is called autoboxing and it's vice versa is called converting the wrapper class value to the simple ones are called is called is called simple ones is called auto unboxing auto unboxing तो यहां पर autoboxing हो रहा है कि नहीं हो रहा है yes तो autoboxing का concept यहां पर apply हो जा रहा है yes यहां पर भाई autoboxing का concept apply हो रहा है और यह integer में बदल जा रहा है यह integer capital i n t e g e r में बदल जा रहा है integer होता है serializable मैं दिखा दूँ आपको यहां पर अगर आप जाओ देखो यह मैंने खोला था आपको java का इसका documentation jboss का अच्छा यहां पर खुली गया अगर मैं आपको docs दिखाता हूं java 8 का देखो all implemented interfaces serializable all implemented interfaces class integer serializable क्या serializable interface को implement कर रहा है yes कर रहा है तो auto boxing से हमारा one int convert हुआ integer में और integer खुद में integer class खुद में कैसा है serialized है तो यहां पर जो serializable हमसे यह demand कर रहा था क्या वो demand भी पूरा हो गया yes पूरा हो गया तो क्या यह method चलेगा yes चल गया method क्या समझ में आया कैसे काम कर रहा है हमारा क्या समझ में आया किस तरीके से यह demand कर रहा है क्या parameters और कैसे get method चल रहा है yes or no come on I hope मैंने इसको बहुत अच्छे से clear किया है समाज में आना चाहिए आपको ठीक है अब जब get method कसी nature हम समझ गया है उसका कैसे क्या मांग रहा है वो सब समझ गया है तो अब जड़ा और देखतें इसको internally किस तरीके से हमारा मदद कर रहा है किस तरीके से internally काम कर रहा है चरह वो समझतें एक बार बहुत अच्छे समझेंगे आराम से समझेंगे कोई दिक्कत वाली बात है नहीं हरबड़ी नहीं करेंगे ठीक है आराम से समझेंगे सब कुछ समझ में आएगा सब कुछ हम लोग सीख रहे होंगे yes definitely one second ठीक है यहां पर मैं एक लाइन और यहां पर लिख देना चाहूंगा कि all rapper classes are serialized by default ठीक है वो by default ही और हमारा जितना भी rapper class है वो serialized हो जा रहा है fine तो internally किस तरीके से यह काम करता है जरा उसका over view लेते हैं ठीक है internally किस तरीके से काम करता है जरा हम लोग उसका over view ले लेते हैं देख लेते हैं ठीक है देखें जैसे ही यह method चलता है यह वाला method जैसे ही fire हुआ हमारा fine यह method जैसे हमारा fire होता है as soon as it gets fired जड़े इन्टर्नल वरकिंग समझते हैं, इन्टर्नल कॉड कैसे चल रहा होगा, जो JDBC की ऐंधे हैं उनको बहुत फायदा होने वाला है अभी, ठीक है, इन्टर्नल कोड ओबर भीव, हम लोग देखते हैं कि इन्टर्नल कोड कैसे यहां पर काम कर रहा होगा, और उसका ओबर भेहू देने से पहले की ओके जो हमारा get method है जैसी आप इसको run करते हो hits the database the moment when it runs जैसे यह method run होता तो hit the method करता है and find and tries to find the record and store it into the into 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 entity class object जैसे ही यह run होता है वैसे ही यह कोशिस करता है ठीक है यह run हुआ है ना यह run हुआ माल लीजे अब database में हमारा already यह store है पहले से समझते हैं कि यह हमारा जो है वो database का table है ओके ऐसे समझते हैं यह database का table हमारा already है यह database है इसमें हमारा already a store है प्रोड़क्ट आइडी वन प्रोड़क्ट नेम पेन क्वाइंटिटी वन हंड्रेड रुपीज ओके लेट्स अंड्रस्टेंड यह क्या होगे हमारा PID मैं डिभाइड भी कर देता हूँ यार थोड़ा तब तक आप लोग कमेंट करो आपको समझ में आया इसे यह सब कमेंट करके बताएं और प्लीज प्रेजेंट लिख दो आप जो लोग भी इस वीडियो को देख रहा है प्रेजेंट जरूर लिख दीजे प्रेजेंट लिखने से ऐसा आपस में ही आप लोगों को वो होगा motivation मिलेगा कि हाँ लोग पढ़ रहा है मैं नहीं पढ़ रहा है आपको कैसे जो भी आपको करना है quantity है ना और ये क्या हो गया प्यमाउंट और ये क्या हो गया हमारा प्यक्वाइन टिटि प्रोड़क्ट क्वाइन टिटि ओके माली यहाँ पर हमारा है fine समझते है p name हो गया p quantity है हमारा p amount है तो यहाँ से ये method चला ठीक है ये method चला ऐसे method चला हमारा already हमारे पास available है क्या available हमारे पास database में ये वाला data already available है अब ये चला ये method run हुआ जैसे ये method run हुआ तो क्या create हुआ result set create हुआ JDBC result set create करता है ना इसके पास दो चीज़े होता है after the first record और before the first record okay AFR and BFR fine तो वो सब होता है बट ये मालता है कि result set इसमें create हुआ यहाँ पर result set अब ये RS result set create हुआ ठीक यहाँ पर create हो गया तो इस result set में data आ गया ये वाला yes इस result set में ये आ गया ना हाँ ये result set में यहाँ पर आ गया अब जब result set में यहाँ आया तो ये data किसको मिल जाएगा मेरे boss यहाँ समझो भाईरभाई यहाँ समझो boss आप ये data मिल गया object को हम यहाँ पर एक object में ऐसे इसको रख लेंगे क्या समझे entity class object ये और नो तो अब समझो यहाँ पर इस तरीके से ये हमारे internal code overview देते हैं ये जैसे ही वो code चलेगा session.get method वैसे ही ये database के साथ हीट होगा पहले तो वैसे ही database के साथ हीट हो जाएगा वो database पर चलेगा और चला जाएगा ठीक है अब internal code overview ज़रा समझे कि product entity p equal to session.get हमारा चला ठीक है किस तरीके से काम हो रहा है तो internally jdbc connection बना अब jdbc connection बना सब कुछ ready हुआ तो यहाँ पर मतलब जो भी session था यहाँ हमारा चला prepared a statement prepared a statement interface होता है जिनको नहीं पता है ठीक है prepared a statement jdbc में interface होता है उसका object बना मतलब उसके implementing class का किसी का ठीक है कैसे तो connection से prepare a statement अब एक बात मुझे बताईए कि जब prepare a statement हुआ यहाँ से तो क्या query चलेगा yes query चलेगा कि नहीं चलेगा यहाँ पर query चला ना यह query कैसे हुआ यह generate हो जाता है ना आप ही बताता हूँ select a star स्थिखना यह select ऐसे करके p name p qty p p qty p amount p amount from product table from product अब यह different database के बाई चेंज भी हो सकता है तो यहाँ पर ध्यान रखना this query can be changed database to database थोला सा ही इसका syntax change हो सकता है right select कि select करो p name p qty p amount from product table okay product table ठीक है product table where p id is equal to what अब इस वाट के जगा अब यह चलता है अब यह चलेगा fine क्या समझ में आ रहा है असान है yes session factory मैंने आप अल्रेडी बता है रखा है तो यह चला यहां से prepared statement में अब prepared statement के पास क्या होता है मेरे भाई यहां पर ps.set int integer set integer यहां पर ऐसे है ps.set integer अब इस set integer में यह क्या करता है कि first index पर यह क्या है हमारा यहां पर इस query का चलने वाला query का है वह first index होगा ना तो हमने कहा कि ps. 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 क्या था मेरे भाउस क्या था यहां पर बाउस set integer set integer में 1, क्या पास कर दो बताओ तो 1 index पर आप पास करो 1 जो 1 आपका है 1000 यहां यहां पर हम 1 ले लेते हैं क्योंकि 1 ही हमारा आइडी है तो यह आइडी हमने पास कर दिया यह सना यह आइडी हमने पास कर दिया अब यह आइडी इस इसके जगह जाकरके वह हो जाएगा replace हो जाएगा यह 1 यहां पर चला जाएगा come on great set integer integer set हो गया अब यहां पर result set का जो object बना ठीक है result set यह क्या return करके दिया result set rs equal to ps.execute query अब यह select query को चला देता है select query को database में चलाया तो इसको result set मिला अब result set जो है यह नल तो होगा नहीं क्योंकि इसके पास result है मतलब result निकला इसका result set निकला ना जो भी record निकला तो हम अब यहां पर क्या कर रहे होंगे तो निकला हमारा ध्यान से समझिएगा, यहां से इसको result set में record आ गया, अब यहां पर क्या होगा, कि इस Rs में जो record है, है न, इफ यहाँ पर मेरे भाई यहाँ पर देखो आप कि आरेस में अगर record है, if आरेस इस नॉट इक्वल टू नल तो क्या करना है, जो भी आपका result set निकला है, उसमें से value जो है, entity के object में save करवा देना है यह सेब करवा देना है तो यह जो result set का object है कहां जाएगा, यह object में, हैना result set का जो भी value है, not object, जो भी value है वो entity class के सारे object जो होगा, जो भी entity class का object होगा, उनका जो property होगा entity class का जो सारा property होगा उसमें एक-एक value जाकर के set हो जाएगा come on, yes, name name set होगा, जो भी जिस तरीके से जाएगा, उस तरीके से वो sit हो जाएगा है ना, तो उससे पहले क्या object होना जरूरी है entity class का, yes, तो entity class का object होना जरूरी है तो मुझे एक बात बताएगे java.lang.class यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे roughly फिर से आपको दिखा दो एक बार, तो java.lang.class ठीक है नाम था ना, हमारे पास dot class करके dot class करके नाम अवेलेबल है yes, yes, नाम हमारा अवेलेबल है तो java.lang.class तो एवेलेबल है हमारे पास, उसमें एक method होता है new instance, जिससे object create होता है, are you there? yes, क्या समझ में आ रहा है, yes ना, तो यहाँ पर देखो आप, अगर dot for name method, क्योंकि run time पर चाहिए, तो run time पर object बनेगा ना, yes, तो compile time पर कैसे बन सकता है, compile time में प्रोग्राम रनी नहीं हो रहा तो कैसे समझेगा database के किसका हमको कौन से entity में डालना है कौन से data, तो run time पर जरूरी भी तो है yes, तो class dot for name में यहां पर data आ गया है ना, यहां पर data आ गया क्या वो class का नाम, क्या था मारे class का नाम मेरे class का नाम था माल लीजे product entity है ना, product product entity यह हम माल लेते हैं कि यह मेरे class का नाम था तो मेरे class का नाम जब product entity था तो class dot for name dot new instance method से object बन गया येस निव इंस्टांस मेंटर से object बन गया ठीक है class.forname अब ये क्या return का दे रहा है आपको object कैसा तो product entity का ठीक है product entity का अब product entity का object बन गया यहाँ पर येस ये product entity का object बन गया अब ये जो नाम है देखिए यहाँ पर जो आप value डालेंगे ये product entity यहीं से तो आ रहा है तो ये नाम कहा चला गया ये नाम एक variable में चला होगया थोड़ी देर के लिए और यहाँ पर आ जागा उस parameter की वज़ासे जो भी आपने parameter डाला है उसकी वज़ासे ठीक है तो parameter में नाम चला गया तो जैसे आप अगर docs खो लेंगे तो यह जैसे तुमारा है session यहाँ पर देखो docs docs अगर आप देखो तो get method जो है इसका यह jboss ठीक है यह jboss का docs है अगर मैं वर्सन चेंज करके अगर आपको दिखाऊँ तो fine यार यह सही है अशे भी तो problem नहीं है session ओ सॉरी यार get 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 यह देखो class class get class class लिखा हुआ है get कहां गया यार get अरे यार where is this get हाँ देखो class class है ना अरे वो जो t लिखा हुआ था ना उसके बदले यह class लिख दिया गया है तो class मैं मान लिजे यह चला गया ठीक है यह class variable में हम उसको class बोल रहा है हम क्या बोल रहा है class बोल रहा है इस class को copy कर लेता हूँ मैं and just paste it कि यह जो है class variable में चला गया class parameter के पास पहुच गया है ना यह class parameter के पास पहुचा ना यार इसका नाम यह class parameter के पास पहुच गया तो new instance के क्या बन गया method बन गया किसका runtime पर class dot for name में new instance method होता है जो मैंने आपको बताया तो यह class किसका बनाना है तो इस product entity का वो product entity नाम कहां इस class variable में तो class variable इस new instance है एक entity बन गया ना yes entity बन गया बास तो अब क्या कीजिए यहां पे आके नीचे नीचे if ध्यान समझी आगए कि rs.next iterator चलाईए अराम से ठीक है तो मतलब next next से क्या होगा कि उसमें कुछ available है वो तो iterator है result it आपका तो if rs.next next हां है अगर next है ठीक है अगर if it is true यह boolean होता है next अगर true है ठीक है भाई true है तो एक काम किजिए कि p अच्छा यह product entity जो है इसको हम लोग कुछ दे देते हैं नाम है ना कुछ नाम दे देते हैं तो product entity जो है यहां पर उसमें हम कुछ नाम सेट कर देंगे उसके बाद ओके product entity ठीक है यहां select से हमने pe pe एक variable में जो object बना वो hold कर लिया तो pe. ठीक है यहां चलो एक सेकेंड यार इसको मिटाई देता हूं तो अब हम क्या कहेंगे कि हाँ result set में कुछ value है हाँ है तो क्या करो pe.set pid में क्या करो rs.get pid ठीक है get pid जो भी id है वो लेकर क्याओ और इसमें set कर दो pe.set pname जो product का name है वो result set से लाओ get pname और इसमें set कर दो pe.set pqty quantity जो result set में है उसमें set कर दो ठीक है जो result set में उसमें से लाओ मतलब get करो और set कर दो यहां पर उसी तरीके से एक बार और चलेगा p.set set pamt amount जो भी rs.get pamt है वो set कर दो तो क्या समझ में आया यह run कर जाएगा code अब यह यहां से चला ठीक है हो गया अगर नहीं है तो null हो जाएगा नहीं है तो simple null हो जाएगा यसना नहीं है उसमें कुछ तो कुछ तो set होगा ही नहीं तो null हो गया else समझ में आया यह fine इस तरीके से set हो गया हमारा अब जो set हो ही गया सब कुछ हो गया तो अब क्या हो जागा यह जो object है इसमें जो भी हमारा values रहेगा इस object में जो भी हमारा property रहेगा p.name p.name result set से निकला get method से और जाकर के set हो गया get method से निकल कर गया come on समझ में आया तो यह इसका internal इस तरीके से चल रहा होगा internal is jbc का यूच करेगा यह तो jbc यूच करेगा यह query चलेगा query तो pre-generated होता ही है query चल जागा database पर query चला तो वह जाकर के find करेगा object होगा अब इस empty object में हम क्या करेंगे जो भी property है उसमें value set कर देंगे कहां से हमने already यहां पर देख रखाय कि result set में हमारा value आ जाएगा result set में जो भी value आया get method की वज़े से हम set method ही हमारा entity में set कर देंगे तो value हमारा set हो गया internally इस तरीके से कहा नहीं कुछ चल रहा होगा क्या समझ में आया क्या आपको समझ में आया get method कैसे काम करता है बहुत deeply मैंने बता दिया right I think आपको समझ में आगे होगा अब आगे बात करते हैं कि किस तरीके से हम एक project बनाते हैं okay create a gradle project practical अब हम देखते हैं practical करके okay create a gradle project okay create a gradle project हम एक gradle project बनाएंगे क्यों बनाएंगे भाई मैंने आपको already बता रखा है मैंने gradle आपको already पढ़ा रखा है नहीं पढ़ा है आपने तो आप आपकी गलती है इसमें आप अगर नहीं पढ़े हैं Gradle तो आपकी गलती है मैंने बोला था Gradle आप पढ़िए Gradle हम लोग जो भी प्रोजेक्ट बनाएंगे Gradle में बनाएंगे तो प्लीज बैरली Gradle पढ़िए Gradle आपको मिल आएगा अगर आप जाएं और प्लेलिस्ट में आएए आप तो यह प्लेलिस्ट में Gradle टूटोरियल है ना यह Gradle का टूटोरियल आप पढ़िए ठीक है यह Gradle आप पढ़िए यह Gradle आपके लिए जरूरी है बहुत जरूरी है Gradle, तो Gradle हम पढ़ लेंगे, come on, जब Gradle पढ़ लेंगे, उसके बाद हम लो Gradle का प्रोजेक्ट बना रहे होंगे, अभी बनाईए, ऐसा नहीं करोंगे, नहीं बनाना है, आपको एक create करना है, Gradle project create करना, Eclipse to make your build ship plugin, Gradle build ship integration होता है, वो आप में enable होना चाहिए, आपके Eclipse में, तब ही create होगा, मैं यहां से hibernate खुल लेता हूँ, कहा है भाई हमारा hibernate project, ओके, तो launch करता हूँ, यहां पर हम लोग एक prod यह बनाएंगे, तब तक मैं database setup करता हूँ, database के लिए dviver में use करता हूँ, एक database में हम नया table बनाते हैं, उसमें हम लोग use करेंगे, औ होगा हमारा, ओके, तो यहां हमारा dviver खुल गया है, यहां एक काम करता हूँ, मैं hibernate tutorial में आते हैं, connection में आते हैं, hb underscore demo, इस schema के अंदर जो हमारा hb demo public, यहां पर आये table, आये product जो दिख रहा है, आपको create new table, और नया table का नाम लिख देते हैं, नया table का नाम हम दे देते हैं student, ठीक है, हमने दिया student, great यार, इस student को हम क्या करते हैं, एक नया column बनाते हैं, and student underscore id, यह table दे देते हैं, ठीक है, यहां पर हम एक table दे रहा है, ध्यान समझेगा, हमने दिया, इसको मैं कर देता हूँ, not null, okay, और where care से मैं कर देता हूँ, इसको long, है long, या integer, int, ठीक है, हमने कि या int, ओके, यहां पर मैं एक नया, new create column करता हूँ, name, यहां पर मैं again, create new column करता हूँ, यहां से student, standard, है न, conscious standard, या course कर दे रहा हूँ, course, और यहां पर कर लेता हूँ, email, create, email id, okay, email underscore id, okay, यह हमारा होगे, email id, student id, this, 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 right click करके, यहां पर create new constraint from selection, और इसमें primary की selector लेता हूँ, यह primary की बन जाएगा, student id का, great, अब देखिए, यहां पर name हमारा वैर कर रहा है, सब कुछ सही है, ठीक है, यहां आ जाते हैं, एक नया gradle project create करना है, क्या पर create करना है, gradle project, आपको जान Eclipse marketplace में, और Eclipse marketplace में, आपको search करना है, तो यहां से हम search करेंगे, build ship, अब यह build ship plugin होगा, हमारा gradle build ship integration करके, यह install है, तो आपको यह install होना चाहिए, तभी gradle का project आप बना सकेंगे, internet से यहां पर, तो मैं यहां पर, क्या कर रहा हूँगा, यहां लिख लेता हूँ, makes your, build ship, plugin, is installed, in your Eclipse, come on, ठीक है, हमारा installed है, कोई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो आप gradle project बनाएंगे, यहां पर, create a database, table, and then code, and then, code, अब code करेंगे, ठीक है, create a database, table, and then code, तो यहां से हमें gradle project बनाने के लिए new, यहां पर देखिए, other में आएंगे, other में यहां से चूच करेंगे gradle, gradle के बाद next, अब यहां पर हम नाम देएंगे, gradle का next करेंगे, यहां पर नाम क्या देना है, hb approach, 3, dash, मेरा है, किसका है, git method का ना भाई, हाँ, loading object, dash, git method, मैं ऐसे लिख देता हूँ, फिर करेंगे next, और यहां पर override वरकस पर setting, gradle wrapper का मतलब internet से gradle download करना, gradle local installation directory मतलब आपके system में अगर gradle download किया हुआ है, जो मेरे में है, तो मैं यहां पर setup कर लूँगा, remote distribution location, जो है remote distribution, local installation directly, remote specific gradle version download करना है, तो यहां से कर लेंगे, बट मेरे में already install है, तो मैं local installation directly choose करूँगा, यहां से browse करूँगा, और browse में उस folder पर जाओँगा, जहां पर मेरा gradle install पड़ा हुआ है, यहां पर होना चाहिए मेरा gradle, मेरा gradle भाई, मेरा gradle जी भाई यह देखिए gradle, अब इस gradle में जाने के बाद देखिए, आपको जो folder धेर सारा मिलेगा, यह bin folder है, इसको select नहीं करना है, ध्यान समझेगा, इसको select नहीं करना है, इसले नहीं करना है, क्योंकि यह parent folder है, ठीक, तो bean का parent folder हमें करना है, select, bean folder जहां पर है, उसका parent folder कौन है, तो gradle 7.2, देखिए, मैं back जा रहा हूँ है, इस folder को select कर लेना है, बस, then finish, यहां पर finish करने से पहले, आपको automatic project synchronization है, इसको इस पर click करके, ठीक है, और, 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 और क्या बोल रहा है, अच्छा, यह local installation directly में choose यहां पर, यह automatic project synchronization, and then, करेंगे finish, यह next, और यह create हो रहा होगा, एक gradle project create हो जाएगा, और gradle project जब create हो जाएगा, तो यहां पर खुद से project बन जाएगा, तब तक इसको project create होने देते हैं, just wait कर लेते हैं, थोड़ी देर, ठीक है, तुरत से create हो जाएगा, फिर हम लोग कोड क create करी रखा है, और इस database में कुछ data पहले insert करेंगे, फिर data से हम कुछ data get करने की कोशिस करेंगे, load करवाने की कोशिस करेंगे, और देखेंगे कि कुछ load होता है, या नहीं, simple, yes, तो यह देखिए, बन गया हमारा, इसके अंदर आपको एक lib folder मिलेगा, जो यहां पे हमें मिल ज नहीं है, ठीक है, यह बाहर बस आपको दिखाए देता है, अब src slash main slash java, इस folder के अंदर, ध्यान से समझेगा, src slash main slash java, इस folder के अंदर हमें क्या रखना है, अपना source code, जो भी code लिखेंगे, src slash main slash resources के अंदर, जो hibernate mapping file रखते हैं, वो रखेंगे, जो hibernate configuration file रखते हैं, वो रखेंगे, इस में source में, ठीक है, बाकी हमें, यह test में testing के file रहती है, आपको यहां से कुछ touch करने की जरुवत है नहीं, यहां पर इसी folder में आपको आ जाएगा, तो यहां folder है, बाकी हम काम यहां से कर रहे होंगे, अभी फिलाल देखिए, तो आप में यहां पर आपको एक default मिल जाएगा, इस default को हम delete कर देंगे, default package को, हमने कर दिया delete, कोई दिक्कत नहीं होगा उससे, और test में भी आए, testing में से भी हम इसको delete कर लेते हैं, और resources में तो कुछ नहीं होगा, तो आप resources देखिए, खाली है, blank है, test resources वगेरा, कुछ भी, तो अब main Java में यहां पर हमें यह बनाने है, code बनाने है, उससे पहले हमें, dependency आड करनी होगी, हैना, add the dependency, add the dependency, of, of, किसका, hibernate, hibernate, core, and jdbc, jdbc, driver, jdbc connector या driver, हैना, jdbc driver, okay, in build.gradle, build.gradle file में आपको hibernate core और hibernate, jdbc driver और hibernate core का dependency है, वो डालना पड़ता है, तो वो डालने के लिए देखिए, कहां, हम जाएंगे, build.gradle में, देखिए, अपने project के build.gradle है, यहां पर है, देखिए, यहां पर repository है, dependencies है, तो यह dependency को मैं सबसे पहले हटा देत हाँ, ठीक है, यह लीचे मैंने हटा दिया, और इससे कोई दिक्कत नहीं होगा, नीचे तो हमें, नीचे जो हमें, एक मिनट, एक मिनट, यहां फिर से हटाते हैं, यहां से हटाते है, यह task.name यह हटाते है, यह हम रहने देते हैं, यह वाला जो भी bracket है, bracket में लिखेंगे, save क करने के बाद यहां आ जाते हैं, अपने हम, chrome में आप लिखेंगे, ambient repository, and देखे, ambient repository में, मैं यहां पर सर्च करूंगा, यह ambient repository है, यहां से आप कोई भी dependency लगा सकते हैं, तो इसमें सर्च कर लेंगे, dependency में, hibernate, जैसे हमने सर्च किया, hibernate, तो core relocation आया, ठीक है, इस पर क्लि करना चाहूंगा, 5.6.10, final है ना, यह देखिए, central, central लिखा हुआ, 5.6.10, इस पर में, क्लिक कर लेता हूँ, and यह जो है, central repository का नाम क्या, central है, ठीक है, यहां देखिए, आते हैं, even use कर रहे है, gradle, gradle यूच कर रहे हैं, तो gradle पर क्लिक करेंगे, और इसको, ऐसे क्लिक सेलक्ट हो जाएगा, तो मैं इस dependency section में paste करूँगा, देखिए, dependency को dependency, यह jar file download कर देगा, ठीक है, अगर आप अभी देखें, तो अभी अगर आप देखें, तो यहां पर कुछ भी jar file वागेरा कर नहीं दिखा रहा है, लेकिन अभी मैं save करूँगा, तो automatic हमारा किया हुआ था 13% it's downloading, तो इसको download कर लेने देते हैं, और तब तक wait कर लेते हैं, और तब तक हम दूसरा, जो jdbc का jar चाहिए हमें, और वो कैसा jar चाहिए, तो postgres equal का है न, तो मैं क्यार हूँगा, psql jdbc, ठीक है, psql jdbc लिख दूँगा, तो आज आगा हमारा ऐसा postgres लिखता हूँ, jdbc, अब जब postgres jdbc लिखूँगा, तो search कर लेते हैं, आजा भाई, jdbc driver, ठीक है, और यह रहा हमारा postgres equal jdbc driver, और हाँ, यह रहा हमारा 42.4 version, यह जो version, यह download करेंगे, click करके, यह भी central repository में है, तो central repository में, यह ग्रैडल वाला यह copy कर लेंगे, इसको select करेंगे, तो यह copy ह हो जाएगा, ठीक है, अब देखें, जो central repository में है, उसके लिए maven centralize कर रहे होते हैं, maven centralize तरीके से, तो यह already लिखा हुआ रहा हैगा, इसमें आपको करने की कोई दिक्कत है, नहीं, अब यहां आएंगे, enter लेंगे, यहां से हम paste कर देंगे, ठीक है, यह हमने कर दिया paste, इस हमारे लग गए, इसमें, fine, अब जब लग गए, तो हम इसमें coding सुरू करते हैं, अब यह सब को हम करते हैं, यहां से close all, और यहां से मैं right click करूंगा, इस RC slash main slash Java में, यहीं पर हमारा क्या होगा, सारा source code, ओके, यहां से हम code करते हैं, एक class बनाते हैं, जिसका नाम हम देंगे, क्या नाम देना है मेरे को भाई, नाम में हम रखेंगे, student entity, अब entity को package में डाल देते हैं, com.student.coderxsankit.entity, यह हमारा student entity ready है, अब student entity, entity class में, देखे, यह जो होता है, अपका Java in class, implement serializable कर देंगे, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, यहां से हम कर लेते हैं, implement serializable, serializable, okay, अब यहां पर हम ले लेते हैं, private, ठीक है, and अगर मैं यहां पर use करूँ, int, क्या use करना है मुझे, student, student id, okay, private string name, है ना, इस तरीके से, private, और हमें क्या लेना था भाई, string course, ठीक है, private string email, okay, यह हमारा है, right click करेंगे, यह जितना property रहेगा, हम, उतना, जो entity है, उसमें, हमारे इसमें होना चाहिए, तो यह देखे, चार है, तो यह इससे match करेगा, represent कर रहा, table को तो, entity table को represent करेगा, अब यहां से, गेटर सेटर, right click, source, generate, गेटर एंड सेटर, अब गेटर एंड सेटर, इसमें select all करके, generate कर लेंगे, तो entity class हो गया, हमारा ready, यह न, entity class हमारा ready हो गया, okay, अब जब entity class ready हो गया, तो अब हम यहां से क्या कर सकते है, right click, class, और यहां पे लिख देते हैं, कि, loading object test, अब loading object test हमने लिखा, ठीक है, ओ, sorry, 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 यह class delete कर यहां से, इसको हमें अलग बनाना है, right click, new class, यहां पे लिख देंगे, loading object test, ओके, और यह, इस class में नहीं हम बना देंगे, इसमें, test package में, यह package बन जाएगा, अब, यहां पर main method, ठीक है, अब उससे पहले configuration कर लेते हैं, तो यहां पर resources में right click करके, xml लिख लेंगे, search कर लेंगे, xml, तो xml file आगे हमारा, next कर लेंगे, हम लिख लेते हैं, hibernate.cfg.xml, अभी हमने hibernate mapping file, यह कर लिया, ठीक है, चलिए, अभी यहां पर देखिए, जो configuration file होगा, मेरा पहले से बना ह हो है न, save object कर गए, तो मैं वहां से configuration file का, जो dtd है, वो यहां से copy कर लेता हूँ, है न, यहां से मैंने dtd जो है, वो copy कर लेता है, यह dtd आपको चाहिए होगा, और dtd ही क्या, मुझे तो यह इतना चाहिए होगा, मैं यही copy कर लेता हूँ, पूरा, बाद में हम लोग, जो है, change करते रहेंगे, अपना, mapping, हमें mapping file ही change करना पड़ेगा, बस, यह हमने select किया, and हम गए, इसके hibernate configuration file में, यहां आ जाएंगे, ठीक है, यह हमने यहां पे आ गया, and सही है हमारा, हमारा, hbdemo ही है, ठीक है, database वगेरा सब सही है, postgres equal dialect होगेरा, सही है, एक काम करता हूँ, मैं dialect को हटा देता हूँ, क्योंकि, खुद से dialect ले ही लेगा, and सही है, उसके बाद, so, SQL, true, सब कुछ किया हुआ है, देखिए, mapping resource हमें बदालना पड़ेगा, क्योंकि mapping file इस बार हमारा change होगा, definitely इस बार हमारा change होगा, तो mapping file जो देता हूँ, student.hbm.ok, xml, hibernet mapping.xml, finish कर लेते हैं, okay, ध्यान से समझेगा, student.hbm.xml, अब इसमें जो होगा, हमारा entity बना हुआ होगा, ठीक है, product.hbm.xml, यह है, यह हमारा xml file है, तो किस तरीके से xml लिखना, यह भी हम copy कर लेते हैं, एक बार हमारा बना हुआ है, तो time लग गया हमारा, अब hibernet mapping में, देखिए, class बताना है, कि क्लास कौन सा है, तो हमारा जो class है, entity का, वो com.coder.entity में तो है, यहाँ पर product नहीं है, उसका क्या नाम है, student entity, student entity, ठीक है, table का क्या नाम है, तो table का नाम भी हमारा है, student, देखिए, table का नाम क्या है, student, है na, student, का small s t u d student, dynamic insert, true किया हुआ, चलिए, उसको रहने देते है, id, id में क्या नाम है, तो id में हमारा नहीं में देखिए, student id है, और column है, pid, तो मैं column change कर दूँगा, oh sorry, यार, one second, यहाँ पर change करते है, student id, और यहाँ पर क्या है, हमने क्या ले रखा है, चरह entity खोलते है, student id, हमने यह भी student id ल capital आय लिया, इस बार, तो यहाँ जाते हैं, और यहाँ पेश्ट कर देते हैं, save कर लेते हैं, name में हमने सिर्फ name लिया है, और column भी हमारा सिर्फ name नाम से है, देन हमारे पास course है, और यहाँ पर हमारे पास again course है, फिर हमारे पास email है, और यहाँ पर भी हमारे पास email ही है, इसक आते हैं configuration file में यह जो mapping resource है इसको हम यह वाला mapping देंगे है ना तो हमने क्या दिया है com.coderxankit slash entity slash ठीक है देखिए यहां पर entity slash and यह कहां पर है product.hbm.xml तो यह product.hbm नहीं this time this time just write product.hbm.xml product में लिया है नहीं यार student.hbm.xml save it यह हमने कर दिया save ठीक है mapping resource हो गया हमारा ready com में जाएगा com में जाने के बाद यह मतलब जहां पर है यह mapping resource हमारा यह हमारा ready हो गया है ठीक है हम लोग code कर लेते है code करने के लिए कुछ नहीं करना है यह इसमें main method क्योंकि entity तो हमारा बना अचा main method हमारा बिल्कुल ready भी है अब इस main method में सबसे पहला क्या काम करते हैं कि bootstrap hibernate bootstrap hibernate को करो activate तो hibernate को activate करने के लिए आपको तीन चीज़े चाहिए होती है ना configuration object तो हम बनाते है configuration object कैसे configuration cfg cfg equals new configuration configuration का हमारा object बन गया चलिए configuration का object बन गया cfg dot configure कर लेंगे cfg dot configure अब configure में यहां पर pass करना है क्या नाम है हमारा हमारा नाम है hibernate dot cfg dot xml यह class path से search करेगा मेरे भाई class path हमारा set है कहां इस resource पर ठीक है तो resource पर set है तो वह हां direct search कर लेगा देन हमें चाहिए session factory हमने कहां ठीक है भाई यह session factory factory equals cfg dot build session factory हमें session factory देगा फिर हम कहेंगे अब हमें session भी देदो तो session क्या कहेंगे कि factory भाई या dot open session open session कर दीजे ठीक है हमने कहा ठीक है भाई open session आपने कर दिया बहुत बहुत धन्यवाद इसके लिए अब हम क्या कहेंगे हमें transaction भी चाहिए होगा तो हम एक काम करते हैं transaction tx equal to अभी फिल हाल रख लेते हैं null जब हमें जरूरत पड़ेगा तो हम कर लेंगे transaction भी अब यहाँ पर देखिए हम पहले save करवाते हैं database में right save करवाने के लिए हमें पहले चलाना student entity st equals new student entity ठीक है हमने बनाया new student entity ओके ओके तो यहां पर हम हमने यह बनाया अब करते है stt.set id id set कर देते हैं 3654 and st.set name name set कर देते हैं राहूल ठीक है st.set course set कर देते हैं java st.st.set email email set कर देते हैं राहूल at the rate abc.com ठीक है अब इसको करना है ठीक है save करवाईए session dot save save object में क्या जाएगा st गया okay यार great अब यहां पर हम क्या करवा रहे होंगे transaction transaction session equal transaction equal to null and tx equal to session dot begin transaction करवा दे रहे है try करवाईए ठीक है क्या कि transaction dot commit हो जाए अगर कुछ दिक्कात आता है तो कहिए कि ठीक है भाई exception पकड़ लीजिए e dot print stack trace कर लीजिए कुछ exception में दिक्कत आती है तो yes क्या समझ में आ रहा है आ रहा है समझ में यहां तक दिक्कत है नहीं है तो ठीक है अगर commit हो जाता है तो यहां पर लिख देते हैं object is saved fine save है कि नहीं right click किजिए run as java application run कर लीजिए बस ओके अच्छा resource को save करने के लिए बोल रहा था run हो रहा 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 देख लेते हैं हमारा save होता है कि नहीं हो आगे हमारा एक error error आया होगा hibernate.property jdbc postgreSQL hbdemo ओके ओके वन सेकंड यार हमने hibernate demo में XML नहीं hibernate configuration file में जो यह hbdemo है ठीक है अच्छो सेट किया वह हमने बिलकुल सेट कर दिया postgreSQL भी सही है हमारा चोगन बत्तिस पोस्ट पर पोर्ट पर कनेक्टड भी है बट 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 वाट वाट वी हैब टो डू यार वन सेकंड बास यह तो हमारा कॉपी किया हुआ है वहां काना एक सेकंड हाइबरनेट मैपिंग फाइल मजरा जाहिए टेबल तो हमारा स्टूडेंट बना हुआ है ही क्या वैसे बोला यह फिर से वर कंसोल देखते हैं हम लोग प्रोपर्टी एकस्स पी आई में कुट नोट लोकेट गिटर अस्टूडेंट हैस पी आईडी अच्छा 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 इट अस्टूडेंट आईडी पी आईडी एस बी एम में जाएए तेखिए कॉलम में हमारा यह गलती किया हुआ यहां से अस्टूडेंट आईडी कॉलम का नाम है तो मेरे भाई अस्टूडेंट आईडी ऐसे सेलक्ट करेंगे और सेव करेंगे फिर से आएंगे यह हमारा load object test run है java application run करवा लेंगे फिर से run होता है कि नहीं हो जाना चाहिए हमारा वहाँ पर mistake हो रहा था अच्छा build session factor में अब गलती है फिर से हमारा क्या गलती है could not locate the pid मैंने तो change कर दिया boss मैंने hibernet configuration.xml यहाँ तो सही है student hbm oh id name is pid यहाँ पर भी change हो गया student id यह ऐसे change होना चाहिए save save it ठीक है again I am running it I don't know yet I think oh save नहीं हो था अच्छे से change तो किया था मैंने कोई बात नहीं फिर से change करते है again it is demanding something could not locate p name यार हमने कहीं और change मार दिया क्या यार I think हमने लगता है उस वाले full file में change कर दिया अरे यार ओ सिर्फ name रखो कोई बात नहीं हो यहाँ से हम लोग save नहीं हुआ होगा या हमने कहीं दूसरे जगह कोई बात है हम लोग change कर लेते है property name course course email email save it again re-run the project right click run as java application I think this time it has to work let's wait just relation postgres equal a student does not exist okay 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 query to here but object save exception could not execute statement student xql grammar transaction student does not exist student does not exist here save it one second यार यह मैंने persist नहीं किया है database में हमारा table अब जाके बना है refresh करेंगे उस समय हमने save नहीं किया था अपने project को एक बार फिर से run करते हैं कोई बात नहीं it is testing our patience it is testing our patience हम अपने patience से हमार नहीं मानेंगे don't give up and use it okay अब देखिए कह रहा है कि email of relation student does not exist email नहीं exist कर रहा है मेरे भाई email of कोई बात नहीं it is again testing our patience go email underscore id it is email underscore id है यहां पर देखिए हमने क्या दिया है hibernate mapping file में जाएंगे hibernate mapping file में जाएंगे यहां से email underscore id करेंगे and next save it and then again rerun the project rerun the project pause just go and rerun the project see you student id of relation student does not exist kya हो रहा है मेरे बास student hbm again i have error student id of relation student does not exist student id column is there student underscore id है just अज कितना गलती हो रहा है कोई बात नहीं हम इसी गलतियां से सिखेंगे right click कर के फिर से रहना है I don't think so this time we we can expect the desired result but let's see okay now object is saved it is working it is not working it is working right click refresh and just right click view table view table go to data okay 3654 Rahul is there java is there rahul at there at abc.com is there fine let's try one more one more one more data change change Rahul from Amit change 500 to 500 to Amit at the rate spring framework course save it right click or just rerun the project rerun the project rerun the project just rerun the project it will again save yes save yes don't worry open it refresh this so are we getting the second result also yes second record insert it means save is working now check how to load do fine load what to do do this time we don't need this much of code and just comment it and open session and transaction is not required in select statement transaction is not session dot get entity type so student entity student entity class this type id me my id 502 pass 502 this return student entity entity return student entity return student entity st equal to this student entity st print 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 right click run java application see load can we see select student id from where student 0 where student id 사가 of question the net do and to the task is is में जा करके to a string just overwrite this to a string yes generate to a string कौम ने किया and just go again inside the this class and run the project again once more इस बार देखिए क्या हमें वो लोड होके data मिल जाएगा just see yes देखिए a student का नाम क्या है है ना course का क्या नाम है है ना email का क्या नाम है है मिल रहा है yes definitely अगर मैं फिर से ऐसे करूँ a student entity a student entity st2 student2 equals session.get a student entity and let's say मैं एक ऐसा id देता हूँ जो है ही नहीं ओके student entity.class अब मैंने ऐसा id दिया जो इसमें exist नहीं कर रहा हमारे data vegetable में अगर मैं out करता हूँ st2 को तो this time this time हमें क्या मिलना चाहिए right click run java application run it देखता हूँ मुझे क्या मिलता है first वाले में तो मुझे मिलेगा second वाले में are we getting null yes तो मुझे null मिल रहा है ना null मिल रहा है तो इसका मतलब यह नहीं है अच्छा डाल के देखता हूँ जो available है तो three six five four available है yes three six five four available है मैं लिख देता हूँ three six five four oh sorry यार यहां नहीं three six five four मुझे यहां लिखना है id के जगे पर यहां पर ht2 तो वह दिखा देगा रन करते हैं project को फिर से तो get method मेरा काम कर रहा है ज़रा फिर से देख लेते हैं यस देखें क्या हमारा get method काम कर रहा है यस इस बार भी आ गया राहुल और उपर देखिए अमीत अमीत राहुल चो भी है हमारा वह सब दिख रहा है fine great ना yes पहले जो निकला है जैसे ht वाला पहले निकला है 502 वाला 365 अमीत यह जो राहुल वाला है वो बाद में निकला है इसलिए बाद में दिखा रहा है यहां पर अगर मैं एक और काम करूँ मैं करता हूँ साउट मैं कहता हूँ कि मुझे बस एक ही दो st2.get name ठीक है तो क्या मुझे name मिलेगा right click कर ये run and run java application तो ये मुझे name भी दे सकता है of course देगा नाम देखिए सिर्फ एक एक प्रोपर्टी भी आप इस तरीके से निकाल के यूज कर सकते हैं आपको कभी आगे यूज करना हो तो I think now आप समझ गया होंगे getmated किस तरीके से काम करता है और इस वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद मैं मिलता आपसा निक्स वीडियो में बाए टेक केल